उत्तर प्रदेश सरकार को तो कानून व्यवस्था पर शर्म आना चाहिए कि जो जो चीज़ें हो रही हैं वो उसकी वाहवाही बस अतीक अहमद को वो मार दिया पुलिस के भीतर घुस करके बदमाशों ने, तो उसकी तो वाहवाही ले रही है। कायदे से अगर शरीफ आदमी हो, सरकार सेंसिटिव हो, तो उसको इस पर सोचना चाहिए कि ये तो तुम्हारे मुंह पर तमाचा है। और पूरे उत्तर प्रदेश पुलिस की जो पहले ही जो बिगड़ी हुई छवि है उस पर एक और दाग है, धब्बा है। इस तरह से कोई कोर्ट में पेश किया जा रहा है, चाहे न्यायालय में हो चाहे अस्पताल में ले जाया जा रहा है, तो उत्तर प्रदेश की तो लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था बहुत चरमरा गई है। हाँ, ये दूसरी बात है कि मीडिया इस समय इस लॉ एंड ऑर्डर को देख करके चुप है। अगर यही दूसरी कोई सरकार होती तो इसका अगर दसवां हिस्सा भी अगर क्राइम होता तो उसको जंगल राज, जंगल राज, जंगल राज कहने से, कोहराम मचाने से नहीं चूकते।
तो क्या इसे जंगल राज आप कहना चाह रहे हैं?
ये मोर देन जंगल राज, अगर जंगल राज से भी ज़्यादा विभत्स कोई शब्द है तो उसको खोजिए कि इस वर्तमान लॉ एंड ऑर्डर को क्या कहेंगे। आपने देखा कि एक तो आ, किस तरह से वो तो अतीक अहमद तो ज़्यादा से ज़्यादा 120 बी का मुलजिम था, ठीक है, और जेल में रहते हुए सरकार का कहना है कि जेल में रहते हुए उसने ये साजिश कराई। तो भाई जेल में किसकी जिम्मेदारी है? ये गवर्नमेंट का फेलियर नहीं है क्या कि जेल में रहते हुए ही आपने उसको इतनी खुली छूट दी कि वो साजिश कर पाया? ये है नहीं क्या? इस तरह से, इस तरह से नहीं सोचते आप लोग, क्या नहीं देखते कि किसकी लापरवाही रही, किसकी फेलियर रहा? देखिए, जो वर्तमान मौजूदा राजनीतिक दौर चल रहा है, एक बड़ा अहम क्रूशियल और ये बहुत इम्पॉर्टेंट दौर चल रहा है। इसमें आर और पार की लड़ाई है। अगर सत्ताधारी पार हो जाती है तो देश के नक्शे पर तानाशाही और तरह तरह के ऐसे ऐसे बदलाव आप देख लेंगे कि फिर शायद मेरे, मेरा तो ख्याल है कि प्रजातंत्र ही नहीं रहेगा, एक डिक्टेटरशिप हो जाएगी। और ये शायद जो हमारा प्रेजेंट सेटअप है, वर्तमान सेटअप है, वो कहीं प्रेसिडेंशियल फॉर्म में न चला जाए। तो इसलिए प्रजातंत्र की, संविधान को बचाने के लिए, लोगों की हितों की रक्षा करने के लिए सभी विपक्षी पार्टियों को अपने एम्बिशन भुला करके, थोड़े देर के लिए अपने ईगो को ताक पर रख करके सामूहिक रूप से इस सत्ताधारी पार्टी की डिक्टेटर्स, डिक, जो डिक्टेटोरियल रवैया है इस पार्टी का, सबको विरोध करना चाहिए। मेरा व्यक्तिगत जाति ख्याल है। और देर सवेर मैं अपनी बहन मायावती सुप्रीमो जो हैं उनके उस पर तो कोई वो नहीं करता, न तो मेरा अधिकार है, उनका मैं सम्मान करता हूँ, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि देर सवेर सबको साथ आना चाहिए और साथ आकर के मुकाबला करना चाहिए।
ये प्रदेश में कानून।